देश भर में प्रचलित धार्मिक असहिष्णुता के बीच असम के गोलाघाट जिले की एक मुस्लिम महिला धार्मिक सद्भाव को बढ़ावा दे रही है। इनका नाम शाहनूर बेगम है, जो पिछले 35 सालों से हिंदुओं के शमशान घाट की सफाई करती है। शाहनूर हिंदू शमशान घाट के रखरखाव की जिम्मेदारी भी संभालती हैं। अपनी सुबह की नमाज अदा करने के बाद शाहनूर रोजाना काम पर जाती हैं। शाहनूर अपने हाथ में झाड़ू और बांस की टोकरी लिए तेनपुर स्थित शांतिवन शमशान घाट पहुंचती हैं, जहां पहुंचने के बाद वे एक छोर से दूसरे छोर तक शमशान घाट की सफाई शुरू करती हैं। वे पिछले 35 सालों से ऐसा करती आ रही हैं और उनकी इस दिनचर्या में कोई बदलाव नहीं हुआ है।
মোৰ নামটো শাহনূৰ বেগম। এইখন আপোনালোকৰ অসমীয়া হিন্দু মানুহৰ চবৰে তেওঁলোকৰে এইখন শ্মশান।
मेरा नाम शाहनूर बेगम है। यह हिंदुओं का एक शमशान है। मैं पिछले 30 वर्षों से इस शमशान की देखभाल कर रही हूँ। इसे साफ सुथरा रखने के अलावा जब भी कोई शव दाह संस्कार के लिए आता है तो मैं यहाँ पहुँचती हूँ।
ইয়াত দেখ মই কৰোঁ। মই 35 বছৰ হৈ গ'ল চোৱা।
शव जलाने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, चाहे वह लकड़ी हो या पानी, मैं लोगों के लिए उपलब्ध कराती हूँ।
হয়, মই ইয়াত অকলে মানুহ যেতিয়া আহে চাওঁ কি কৰিছে কি নাই, কিবা অসুবিধা হৈছে নি তাকে আহি পেলাই সোধোঁ।
সৎকাৰ কৰিবলৈ আহিলে।
অঁ, কিবা অসুবিধা হ'লে মই সোধোঁ, কিবা দৰকাৰ হৈছে নি দিওঁ। পানী পিয়াহ লাগে তেওঁলোকক পানী দিওঁ। কোৰ কটাৰী দৰকাৰ হ'লে তেতিয়া মই দিছিলোঁ।
पिछले 3 दशकों में शाहनूर ने शमशान घाट के साथ गहरा जुड़ाव बना लिया। वे न केवल यहां सफाई करती हैं बल्कि मृतकों के दाह संस्कार के लिए लकड़ियां भी जुटाती हैं। दाह संस्कार के लिए शव के साथ आने वाले लोगों को जिस भी चीज की जरूरत होती है, शाहनूर उनको वो चीजें उपलब्ध कराती हैं। उन्होंने शमशान घाट में कई तरह के फलदार पेड़ भी लगाए हैं, जिनमें आम, केला, अमरूद आदि पेड़ शामिल हैं।
এই গছ গছনি প্ৰথম মই ৰুইছোঁ একদম। তাৰ পাছত তেওঁলোকে অলপ ফুল চুল আনি দিলে, তেতিয়া তেওঁলোকৰ লগত ময়ো লগতে ৰুলোঁ।
मैंने शुरुआत में ये पेड़ लगाए थे, बाद में इलाके के लोग भी आए और कुछ फूलों के पौधे लगाए।
ইয়াত মই গমাৰি ৰুইছোঁ, আম ৰুইছোঁ, কঁঠাল ৰুইছোঁ, তাৰোপৰি কলগছ আছে।
मैंने यहाँ आम, कटहल और केले के पेड़ लगाए हैं।
এই কলপাতো দৰকাৰ হয়, আম পাতো দৰকাৰ হয়।
दरअसल हिंदू शमशान में केले के पत्ते की बहुत आवश्यकता होती है, इसलिए मैंने यहाँ केले के पेड़ लगाए हैं।
মই চিন্তা কৰিলোঁ, নাই কলগছ দুজোপামান ৰুই দিলে কেতিয়াবা কামত দিব, সেইটো বুলিহে ৰুই দিছোঁ।
मैंने यहाँ सुपारी के पेड़, सांची के पेड़ भी लगाए हैं।
তামোল দিছোঁ, চাচি দিছোঁ, চব দিওঁ, বাঁহো দি দিছোঁ।
कभी-कभी बहुत ही गरीब लोग यहाँ आते हैं जिनके पास लकड़ियाँ खरीदने तक के पैसे नहीं होते हैं, इसलिए मैंने बांस लगाए हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर वह इसकी सूखी डालियों का इस्तेमाल कर सकते हैं।
কেতিয়াবা মানুহৰ ধৰক ইমান দুখীয়া মানুহ আহে, খৰি কম লৈ আহে, সেইটো কাৰণে মই গছ ৰুই দিছোঁ। তাৰ বাবে তেওঁলোকে দৰকাৰ হ'লে ডাল পাত কাটি পেলাই জ্বলাব।
शाहनूर के लिए सभी धर्म समान हैं। वे अपनी सेवा के लिए कभी कोई मानदेय नहीं लेती। आसपास सहित विभिन्न क्षेत्रों के लोग शाहनूर के कार्यों की भूरी भूरी प्रशंसा करते हैं। जिला प्रशासन भी उन्हें पिछले साल 26 जनवरी को सम्मानित कर चुका है।
সেইগৰাকী প্ৰকৃত মানুহ, মানৱ দৰদী মহিলাই যি শ্মশান পৰিচৰ্যা কৰি তেখেতে মানুহৰ মাজত এনে এটা বাৰ্তা বিলাবলৈ সক্ষম হৈছে যে সকলো মানুহৰ মাজত আমি ধৰ্মৰ নামত ভাগ ভাগ হোৱাতকৈ মানৱতাৰ দিশত আমি আগবাঢ়ি গ'লেহে সমাজখন যাতে শান্তিৰে পৰিচালিত হ'ব, এই কথা তেখেতে মৰ্মে মৰ্মে উপলব্ধি কৰিছে।
यह महिला सभी के लिए महान सेवा का कार्य कर रही है। इन्होंने सांप्रदायिक सद्भाव और मानवता के संदेश का प्रसार किया है। हमें इन पर बहुत गर्व है। पिछले गणतंत्र दिवस समारोह में उन्हें जिला प्रशासन द्वारा सम्मानित किया गया था, लेकिन हमें इनको और सम्मान और शुभकामनाएं देने के बारे में सोचना चाहिए।
গতিকে তেখেতৰ এই মহানুভৱতাক লৈ আমি নিশ্চয় গৌৰৱ কৰিব পাৰোঁ। আৰু যোৱা গণতন্ত্ৰ দিৱসত জিলা উপায়ুক্তৰ জৰিয়তে তেখেতক সম্বৰ্ধিত কৰা হৈছে যদিও, কিন্তু তেখেতক ইয়াতকৈও আমি আৰু উচ্চ প্ৰশংসাৰে প্ৰশংসিত কৰিব লাগে।
ये सच है कि धार्मिक असहिष्णुता ने लोगों के दिमाग को काफी हद तक संक्रमित कर दिया है। फिर भी शाहनूर जैसे आम हस्तियां वे लोग हैं जो समाज के बीच एकता और मानवता को मजबूत करती हैं। Bureau report, ETV Bharat.
चौबीसों घंटे लगातार खबरें देखने के लिए डाउनलोड करें ETV Bharat app.